आज मैं सिर्फ आधे कटोरी साबूदाना से ऐसे रेसिपी बना रही हूँ जिसे खा के आप काफ़ी तरोताज़ा और ताकतवर महसूस करेंगे। नौ दिन का जब हम व्रत रखते हैं तो हम पूरे दिन खाना नहीं खाते हैं और रात के टाइम चाहे मीठा या फिर सेंधा नमक खाते हैं। यदि ये रेसिपी आप बना के खाएँगे तो पूरे दिन की कमजोरी और थकान दूर हो जाएगी। हेलो एवरीवन, मेरा नाम है एकता और आप देख रहे हैं Ekta lazeez food, जिसमें आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है। इसके लिए हम क्या करेंगे, एक कढ़ाई में सबसे पहले आधा कटोरी साबूदाना लेंगे, उसे थोड़ा रोस्ट कर लेंगे। रोस्ट करने के बाद एक प्लेट में निकाल लेंगे। फिर इन्हें मिक्सी जार में हम बारीकी से पीस लेंगे। जितना बारीक हो हम उतना पीस लेंगे और पीसने के बाद एक कटोरे में निकाल लेंगे। फिर एक कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई में दो चम्मच के करीब पानी डालेंगे और आधा लीटर दूध लेंगे। मैंने यहाँ आधा लीटर दूध लिया, आपको जितनी क्वांटिटी में बनानी हो आप उतनी दूध ले सकते हैं। फिर उसे एक उबाल आने तक चलाते रहेंगे चलाते रहेंगे। जब एक उबाल आ जाएगी तो हम गैस का फ्लेम लो कर देंगे। लो करने के बाद हम क्या करेंगे, इसमें डालेंगे साबूदाना का पाउडर जो हमने पीसा था। साथ ही हम लेंगे चीनी। चीनी मैंने यहाँ आधा कप के करीब लिया है। आप यदि ज़्यादा मीठा खाते हैं तो ज़्यादा लें, कम मीठा खाते हैं तो कम चीनी लें। फिर हम इसे अच्छे से चलाएंगे। इस टाइम हमें ना बहुत अच्छे से चलाना है और मिक्स करना है, क्योंकि साबूदाना का पाउडर हमने यहाँ गर्म दूध में डाला है तो ये गोल गोल सी बंध जाती है। अच्छे से मिक्स करेंगे और दो मिनट पकाने के बाद गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। इधर हमने कुछ फ्रूट्स काट लिए हैं, जैसे कि मैंने यहाँ अनार लिया है, आम लिया है, बनाना लिया है और सेब लिया है। इन सभी को अच्छे से हम छोटे-छोटे पीसों में कट कर लेंगे। आप और भी फल ले सकते हैं। कट करने के बाद हम क्या करेंगे, इसे साइड कर लेंगे। अब देखिए दूध हमारा इतने में काफ़ी ठंडा भी हो गया, काफ़ी क्या थोड़ा ठंडा हुआ है। इसमें कुछ हम ड्राई फ्रूट डालें, जैसे मखाना, काजू, बादाम और ड्राई नारियल। इन सभी को डालने के बाद इसमें सारे कटे हुए फल, सारे फल डालने के बाद हम करेंगे इन सभी को अच्छे से मिक्स, क्योंकि आम जो था ना वो थोड़ा खट्टा था तो दूध हमारी फट ना जाए, इसीलिए हम अच्छे से इसे करेंगे मिक्स। अब मिक्स करने के बाद कढ़ाई को हम नीचे उतार लेंगे। नीचे उतारने के बाद हम इसे एक बॉल में ट्रांसफ़र कर देंगे और 10 मिनट के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। यदि आपको ठंडा नहीं खाना है तो इसे गर्मा-गर्म ही सर्व कर लें। वैसे मेरा माने तो इसे ठंडा खाएं, क्योंकि ये ठंडा खाने में बहुत ही मज़ेदार लगता है। और जब आप इसे सर्व करें तो ऊपर से दो चार अनार के दाना से गार्निश कर दें, ताकि देखने में ये और भी अच्छा लगे और इसे इंजॉय करें। मुझे लगता है कि नवरात्रि के व्रत में यदि ये रेसिपी आप खाएंगे तो आप काफ़ी तरोताज़ा और ताकतवर महसूस करेंगे। पूरे दिन की थकान दूर हो जाएगी। इसमें काफ़ी सारे मात्रा में फल है, ड्राई फ्रूट है, दूध है, साबूदाना है, चीनी है, जो आपको बॉडी को काफ़ी बेनिफिट देगा। तो इसी तरीके से आप इस रेसिपी को बनाइए और खाइए और मुझे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। पूरा वीडियो देखने के लिए।